Namaskar doston, Nityasadhana में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम चर्चा करेंगे श्री वैभव लक्ष्मी व्रत के बारे में। वैभव लक्ष्मी व्रत हमें कैसे करने चाहिए, वैभव लक्ष्मी व्रत करते समय किस बात का ध्यान रखना चाहिए। दोस्तों, हम अपने जीवन में कोई भी पूजा पाठ अपने और अपने परिवार की सुख समृद्धि और धन के लिए करते हैं और हम चाहते हैं कि हम और हमारा परिवार सुखी रहे और हम जो भी पूजा पाठ करें उसका लाभ हमें पूर्ण रूप से मिले। दोस्तों, वैभव लक्ष्मी व्रत के लिए शुक्रवार का दिन उचित माना गया है और हमें इस व्रत को शुक्ल पक्ष के पहले शुक्रवार से शुरू करना चाहिए। महीने में अमावस्या से लेकर पूर्णिमा तक जो पक्ष आता है उसे शुक्ल पक्ष कहते हैं। अमावस्या से पूर्णिमा के बीच जो पहला शुक्रवार आता है उस शुक्रवार से हम वैभव लक्ष्मी व्रत शुरू कर सकते हैं। दोस्तों, वैभव लक्ष्मी व्रत की कुछ ऐसी मान्यता है कि लक्ष्मी व्रत शुरू करने से पहले हम मन्नत मांगते हैं कि हमारा ये काम पूरा हो जाए, हम आपकी इतने शुक्रवार व्रत कर रहे हैं, जैसे ग्यारह, इक्कीस, इक्यावन, एक सौ एक। आप अपने अनुसार माता जी का व्रत कर सकते हैं। माता लक्ष्मी जी का व्रत कुंवारी कन्या, स्त्री, पुरुष कोई भी कर सकता है। वैभव लक्ष्मी व्रत करने से पहले हम जो संकल्प लिए हैं कि हम इतनी की संख्या में व्रत रखेंगे, हमें उतनी संख्या में व्रत रखना चाहिए और लास्ट में उद्यापन करना चाहिए। दोस्तों, शुक्रवार के दिन जब हम व्रत रहते हैं उस दिन सायंकाल को माँ लक्ष्मी का पूजा करते हैं। अपने पूजा स्थान पर माँ लक्ष्मी का फोटो रख कर पूजा करना चाहिए। हमें ऐसा फोटो रखना चाहिए जिसमें एक ही फोटो में माँ के आठ रूपों को दर्शाया गया हो। वैभव लक्ष्मी जी को गुलाब का फूल या कमल का फूल चढ़ाएं और खीर या मखाने से भोग लगाएं। अगर किसी कारण से हमारा बीच में कोई शुक्रवार व्रत नहीं रख पाते हैं तो पुनः अगले शुक्रवार से ये व्रत शुरू कर सकते हैं। अगर हम जितना दिन संकल्प लिए हैं उतने दिन व्रत करने के बाद हमारी मनोकामना पूरा नहीं हुई तो तीन महीना बाद पुनः ये व्रत इसी प्रकार से शुरू करना चाहिए। इस व्रत में माता लक्ष्मी के आठ स्वरूपों की पूजा होती है। चलिए दोस्तों, पूजा की विधि जान लेते हैं। सर्वप्रथम जिस दिन आपको व्रत रखना है उस दिन ब्रह्म मुहूर्त में जगें। उसके बाद जो आप दैनिक पूजा करते हैं वो करें। तत्पश्चात दाहिने हाथ में जल और अक्षत लेकर संकल्प करें। संकल्प करते समय ये बोलें कि हे माँ लक्ष्मी, मैं आपका व्रत ग्यारह, इक्कीस, इक्यावन जितनी संख्या में करना हो वो बोलें और अपनी मनोकामना माँ से कहें और उसे पूर्ण करने के लिए माँ से आग्रह करें। जिसके बाद से हाथ में लिया हुआ अक्षत छोड़ दें। इसके बाद पूरे दिन आप फलाहार कर सकते हैं और शाम के समय एक लकड़ी के पाटे पर लाल वस्त्र बिछाकर माँ वैभव लक्ष्मी के प्रतिमा को स्थापित करें। उसके बाद तांबे के लोटे में जल भर के कलश रखें, घी का दीपक जलाएँ। उसके बाद माँ के सामने खीर या हलवा, मखाने आदि का भोग लगाएँ। अगर आपके शरीर में शक्ति है तो सिर्फ माँ का प्रसाद खाकर व्रत रहें और आप में नहीं शक्ति है तो एक समय आप सात्विक भोजन ले सकते हैं। दोस्तों, उद्यापन की विधि आपको अगली वीडियो में मिलेगी। इसमें आपको उद्यापन विस्तृत विधि मिलेगी। उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। मिलता हूँ कुछ ऐसी ही ज्ञानवर्धक वीडियो के साथ। धन्यवाद।